जश्न का समय आ गया है और त्योहारों के इस मौसम में testbook आपके लिए लेकर आया है नवरात्रि सेल। जी हां, इस 14, 15 और 16 अक्टूबर को आपको मिलेंगे शानदार ऑफर्स और डिस्काउंट सभी Supercoaching पर। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और इन शानदार ऑफर्स का लाभ उठाइए।
हेलो दोस्तों, नमस्ते, आदाब, सत श्री अकाल। आपका दोस्त गौरव testbook Supercoaching पे स्वागत करता है। तो दोस्तों हो जाइए तैयार, क्योंकि हम यहां पर करने जा रहे हैं जीके और जीएस पे वार, जहां पर हम लोग करेंगे आज प्रीवियस ईयर क्वेश्चन। तो फटाफट से सभी लोगों को सबसे पहले तो गुड आफ्टरनून, और जल्दी जल्दी से अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए सेशन को, सो that कि वो भी यहाँ पे जुड़ सके और हम इस सेशन को स्टार्ट कर सकें। तो आज इस सेशन में हम लोग कर-, पहले क्या करेंगे, सीजीएल प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन करेंगे, जिससे आपको एक आइडिया लग जाएगा कि किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, क्या फॉर्मेट होता है और किसका जो है टॉपिक का वेटेज कितना है। तो उससे आपको सारा आइडिया लग जाने वाला है। तो चलिए इसकी शुरुआत करते हैं और शुरुआत करेंगे हम लोग मोटिवेशनल कोट के साथ। और आज का मोटिवेशनल कोट है, there is nothing impossible to they who will try. जो दोस्तों हमेशा ट्राई करते रहते हैं ना, उनके लिए दोस्तों कोई भी चीज जो है असंभव नहीं है, क्योंकि वो जानते हैं कि उनको किस तरीके से प्रिपरेशन करनी है, कैसे उनको स्ट्रेटेजी बनानी है और कैसे अपने मंजिल को पाना है। इसलिए हम लोग यहाँ पर शुरू कर रहे हैं मंडे टू फ्राइडे। हम लोग यहाँ पर मिलेंगे दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर हम लोग करेंगे जीके और जीएस के सवाल फॉर SSC, CGL and CHSL। ठीक है, तो चलिए आज शुरुआत करते हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से, फिर उसके बाद हम लोग बाद में चलेंगे किससे टॉपिक वाइज, फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे मैराथन्स पे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और सभी लोग फटाफट से क्या करेंगे, यस टाइप करेंगे, जिससे मुझे ये पता चल जाए कि मेरी स्क्रीन और वॉइस एकदम क्लियर है। और भाई साहब पूछ रहे हैं आर you guys ready? अगर रेडी है तो हम लोग बढ़ते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो यहाँ पे यस यस आ चुका है, तो बढ़ते हैं हम लोग पहले क्वेश्चन के साथ। और पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। तो देखिए ये 17 जुलाई 2023 शिफ्ट 2 का पेपर है। ठीक है, इसमें क्वेश्चन क्या पूछा है, president of India Draupadi Murmu presented the dash of the Digital India Award on 7th January 2023 in New Delhi. कह रहे भारत की राष्ट्रपति जो द्रौपदी मुर्मू जी हैं, उन्होंने 27 जनवरी 2023 को नई दिल्ली में डिजिटल इंडिया के डैश का डैश अवार्ड के जो है, आ, प्रदान किए थे। 8th edition, 5th edition, 7th edition या फिर 6th addition. क्या होगा यहाँ पे? 8th कह रहे हैं यहाँ पे मोस्ट ऑफ the लोग, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, 7th addition होगा। क्या होगा यहाँ पे, 7वां एडिशन था, 8वां नहीं था दोस्तों, ये 7वां एडिशन था। अब देखिए द्रौपदी मुर्मू जो है वो प्रेसिडेंट है, और 2023 में करंट अफेयर का ही बताने जा रहा हूं आपको कि गज उत्सव जो सेलिब्रेट किया गया था, कौन सा? गज उत्सव, ठीक है। और ये कहां पे सेलिब्रेट किया गया था? काजीरंगा में। तो वहां पर भी द्रौपदी मुर्मू गई थी, ये भी आपको ध्यान रखना है। काजीरंगा नेशनल पार्क जो कि असम में है, और ये किस लिए फेमस है? तो वन हॉर्न राइनो के लिए है। किसके लिए? वन हॉर्न राइनो के लिए है, ये आपको ध्यान रखना है। द्रौपदी मुर्मू से आपसे सवाल पूछा जा चुका है कि ये कौन से ट्राइबल को बिलोंग करती है, कौन सी ट्राइब को? तो संथल ट्राइब को बिलोंग करती है। किसको बिलोंग करती है? तो संथल ट्राइब को बिलोंग करती है, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए ये किस स्टेट को बिलोंग करती हैं, तो देखिए मयूरभंज जिला, ठीक है, मयूरभंज जिला। और मयूरभंज जिला जो है ये आपको कहां पर देखने को मिलेगा? उड़ीसा में। तो ये उड़ीसा को बिलोंग करती हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है, ये पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। इन जनवरी 2022, ठीक है, 2022, who was named for the Rachael Heyhoe Flint Trophy for ICC Women's Cricketer of the Year? कह रहे जनवरी 2022 में आईसीसी महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर के लिए रेशेल हेयो फ्लिंट ट्रॉफी के लिए किसे नामित किया गया था? Mithali Raj, Ellyse Perry, Lizelle Lee और स्मृति मंधाना। क्या होगा यहाँ पे? कई लोग कह रहे सर यहाँ पे आयुषी बिल्कुल करेक्ट है आपका, रिंकिया करेक्ट है, आरती जी बिल्कुल। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं डी ऑप्शन उनका करेक्ट होगा, ठीक है। कौन हो जाएंगी? स्मृति मंधाना करेक्ट आंसर होंगी, ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर फोर करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर फोर स्मृति मंधाना जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब देखिए क्रिकेट से सवाल पूछे जाते हैं तो आपसे क्या क्या पूछेगा। देखिए 2022 में आपको याद होगा तो एशिया कप हुआ था, एशिया कप, ठीक है, वो किसने जीता था? वो श्रीलंका ने जीता था। किसने जीता था? श्रीलंका ने जीता था, ठीक है। टी ट्वेंटी इंटरनेशनल हुआ था मेंस का, मेंस वर्ल्ड कप हुआ था, ठीक है, तो वो किसने जीता था? तो वो जीता था किसने? फटाफट से बताएंगे, इंग्लैंड ने। किसने? इंग्लैंड ने जीता था, ठीक है। अगर हम बात करते हैं 2023 की, तो 2023 में भी एशिया कप हुआ, ठीक है। एशिया कप किसने जीता यहां पर? इस बार इंडिया ने जीता। किसने जीता? इंडिया ने जीता, ठीक है। T twenty international women's world cup हुआ था फरवरी में, ठीक है, वुमेन्स वर्ल्ड कप फरवरी में हुआ था 2023 में, वो किसने जीता? तो वो ऑस्ट्रेलिया ने जीता। किसने जीता? ऑस्ट्रेलिया ने। देखिए आईपीएल, आईपीएल 2022 किसने जीता था? तो वो जीता गया था किसके द्वारा? तो याद रखिएगा, क्या वो गुजरात टाइटन के द्वारा जीता गया था? जी हाँ, ठीक है। इस बार का किसके द्वारा जीता गया है? 2023 का आईपीएल अगर आप बात करते हैं, आईपीएल 2023, तो आपको ये ध्यान रखना है चेन्नई सुपर किंग के द्वारा जीता गया, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। अभी देखिए वर्ल्ड कप चल रहा है, ठीक है, तो वर्ल्ड कप आपसे पूछा गया सवाल इस बार एग्जाम में, वर्ल्ड कप 2023 जो है अभी चल रहा है। आप लोगों से ये सवाल पूछा गया था कि बताइए कितनी टीम इसमें पार्टिसिपेट कर रही है, ये आपके एग्जाम में ऑलरेडी पूछ चुके हैं। तो 10 टीम, कितनी? 10 टीम पार्टिसिपेट कर रही है, ये आपसे पूछा गया है, तो आपको इसका ध्यान रखना है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चलें।
ठीक है, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर यह रहा। यहां पे पूछ रहे हैं the chemical formula of propene, ठीक है, प्रोपीन का रासायनिक सूत्र क्या है? C2H4 है, C3H4 है, C3H6 है, C2H2। 17 जुलाई 2023 शिफ्ट 2 के क्वेश्चन पेपर सॉल्व कर रहे हैं हम लोग, ठीक है। यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए बी ऑप्शन, कुछ लोग कह रहे हैं सर सी ऑप्शन, सबके अलग अलग क्यों आ रहे हैं भाई? बी भी कह रहे हैं, कुछ लोग सी। तो देखिए जो लोग यहाँ पे सी कह रहे हैं उनका करेक्ट होगा। कैसे होगा? देखिए मैंने आपको बताया था एक अगर कार्बन होता है तो हम लोग उसको क्या कहते हैं, हम लोग उसको कहते हैं मैथ। क्या कहते हैं? मैथ, ठीक है। और अगर दो कार्बन हो तो हम उसको कहते हैं एथ, ठीक है। तीन कार्बन हो तो हम उसको कहते हैं प्रोप, ठीक है। अब देखिए तीन कार्बन वाले को प्रोप कहते हैं, तो यहां तो दो कार्बन है, एलिमिनेट मार दीजिए, इसमें तीन है, इसमें तीन है, तो इन दोनों को रहने देते हैं, इसको एलिमिनेट मारते हैं। अब यहां पे क्या कह रहा है, प्रोप ईन, प्रोप ईन, तो ईन मतलब क्या है, एल्कीन लगेगा, ठीक है। और एल्कीन का हमें फॉर्मूला पता है C N H two N minus two होता है, और इसमें एन क्या होता है, एन होता है नंबर ऑफ कार्बन। क्या होता है, नंबर ऑफ कार्बन। हमारे पास नंबर ऑफ कार्बन कितने हैं, तीन है, क्योंकि प्रोप कह रहा है, तो हम यहाँ पे एन की जगह पे तीन लिख देंगे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग एन की जगह तीन लिख देते हैं, तो ये हो गया सी थ्री, ये हो गया सिक्स माइनस टू, तो ये क्या हो गया फोर, सी थ्री एच फोर आ रहा है। सी थ्री एच फोर कहाँ पे हमें मिल रहा है, सी थ्री एच फोर आ रहा है क्या, टू थ्री जा सिक्स माइनस टू है ना, फोर आ रहा है, तो इसका मतलब ऑप्शन नंबर टू करेक्ट होना चाहिए। कुछ गलती होगी क्या, alkane alkene, sorry sorry sorry, यहाँ पे फॉर्मूला अपन ने गलत लिख दिया। फॉर्मूला क्या होना चाहिए, अपन ने एल्काइन का फॉर्मूला लिख दिया, यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, इसको एल्काइन कर देना है, ठीक है। ये एल्काइन का फॉर्मूला हो गया। एल्कीन का फॉर्मूला क्या होगा, एल्कीन बोला है तो उसका फॉर्मूला होगा C two C C N H two N, ये फॉर्मूला होगा C N H two N. इसकी जगह C three H two into three करेंगे तो सी थ्री एच सिक्स आएगा, ठीक है। एल्कीन बोला है, एल्काइन नहीं बोला, प्रोपाइन बोलता तो ये आंसर हो जाता, प्रोपाइन बोलता, लेकिन हमें प्रोपीन बोला है तो ऑप्शन नंबर टू आएगा, सॉरी थ्री आएगा, ठीक है। Option number three C three H six आएगा, ये ठीक है। जमा भी दोस्तों, हाँ यहाँ पे फॉर्मूला ये है, एल्काइन का फॉर्मूला है, ये एल्कीन का फॉर्मूला है, और एल्केन का फॉर्मूला क्या होगा, एल्केन का, एल्केन का हो जाएगा C N H two N plus two, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अगर हम निकाल के देखें इसका फॉर्मूला क्या आता, C three H two into three plus two, C three H eight, ये किसका फॉर्मूला हो जाता है, प्रोपेन का, ये किसका है, प्रोपीन का, ये किसका है, प्रोपाइन का, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, तो यहां पे ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट हो गया, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, which of the following is the closest wild relative of domestic cattle protected in the some of the famous national park, जैसे कि नागरहोल एंड बांदीपुर, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा, कौन नागरहोल और बांदीपुर जैसे भारत के कुछ प्रसिद्ध राष्ट्रीय उद्यानों में संरक्षित घरेलू मवेशियां का जो है निकटतम जंगली प्रजाति है? रेड अंगुस, एशियाटिक बफेलो, नील गाय और गौर। क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर?
यहां पे देखिए कई लोग कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए, सोच समझ के आंसर करेंगे दोस्तों। एशियाटिक बफेलो जो कह रहे हैं उनका गलत आंसर हो जाएगा। हाँ जी, जो लोग ऑप्शन नंबर फोर कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। चलें आगे। हाँ जी, बहुत बढ़िया। यहाँ करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका गौर, ठीक है, ये याद रखिएगा। अगर आपसे पूछा जाएगा कि बताइए पहला नेशनल पार्क, भारत का पहला नेशनल पार्क जो था वो कौन सा था, तो वो हेले नेशनल पार्क था। कौन सा? हेले नेशनल पार्क, ठीक है। उसी का बाद में नाम बदलकर क्या हो गया? कॉर्बेट नेशनल पार्क हो गया। और फिर उसका नाम बदलकर क्या हो गया? रामगंगा नेशनल पार्क हो गया, जो कि आपको कहां पर मिलेगा? उत्तराखंड में मिलेगा, ठीक है। स्थापित कब किया गया था? तो इसको 1936 में किया गया था। क्यों किया गया था? जिससे हम लोग यहाँ पे बंगाल टाइगर को बचा सके, बंगाल टाइगर के लिए ये किया गया था। सीजीएल में डीप में जाना होगा तो ये पूछेगा कि किसके लिए किया गया था, तो बंगाल टाइगर के लिए, ठीक है, तो याद रखेंगे। अगर पूछा जाएगा, ये तो सबसे पुराना हो गया, ओल्डेस्ट हो गया, या फिर पूछेंगे सबसे जो है लास्ट, सॉरी सबसे लास्ट नहीं, फर्स्ट, ठीक है, फर्स्ट या ओल्डेस्ट। अगर पूछेंगे लास्ट, लास्ट मतलब न्यूएस्ट, जो अभी बना होगा हाल ही में, है ना, वही तो लास्ट होगा। तो न्यूएस्ट जो था वो था रायमोना। कौन सा था? रायमोना नेशनल पार्क, जिसको 2021 में बनाया गया, ठीक है, और ये कहां पर है? असम में, याद रखेंगे। चलें आगे, चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। An annual statement of the estimated receipt and expenditure of the government over the fiscal year is known as। देखिए वित्तीय वर्ष में सरकार की अनुमानित प्राप्तियों और व्यय का वार्षिक विवरण डैश के रूप में जाना जाता है। इनकम शीट, प्लान, अकाउंट और बजट। क्या कहते हैं इसको, फटाफट से बताइए। बजट, बजट जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। देखिए हमारे भारतीय संविधान में कहीं भी शब्द बजट मेंशन नहीं है। हमारे संविधान में क्या मेंशन है? एएफएस। एएफएस मतलब हो गया एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट। कौन से अनुच्छेद में है? तो अनुच्छेद 112 में याद रखिएगा। मनी बिल अगर आपसे पूछ लेते हैं कि मनी बिल किसमें मेंशन है, तो आप कहेंगे कि मनी बिल जो है अनुच्छेद 110 में है। अगर आपसे पूछेंगे कि फाइनेंशियल बिल किसमें मेंशन है, वित्तीय जो है विधेयक जो है वो किसमें है, तो आपको ध्यान रखना है वो अनुच्छेद 117 में, आर्टिकल 117 में मेंशन है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। चलिए, और बजट कौन पेश करता है? तो फाइनेंस मिनिस्टर पेश करते हैं, ठीक है, फाइनेंस मिनिस्टर, ये भी आपको ध्यान रखना है। और फाइनेंस मिनिस्टर अभी कौन है? तो निर्मला सीतारमन है। कौन है? निर्मला सीतारमन है, ये आपको ध्यान रखना है। अच्छा, अगर आपसे ये पूछा जाएगा कि सबसे ज्यादा बार मैक्सिमम टाइम जो है ये किसने जो है बजट पेश किया है, मैक्सिमम टाइम बताइए फटाफट से, मैक्सिमम टाइम किसने किया है? देखते हैं कितने लोगों का यहाँ पे करेक्ट आंसर आता है। यस, यहाँ पे किसने आंसर किया है? अजय, बहुत ही बढ़िया, रॉकर, सुप्रभा, शंख, बिल्कुल। यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं मोरारजी देसाई, मोरारजी देसाई, ठीक है, उनका करेक्ट आंसर होगा। मोरारजी देसाई ने टेन टाइम्स पेश किया है, कितने? दस बार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े, अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा।
लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों मैं आपको बताना चाहूंगा, ये डेली क्लास होगी मंडे टू फ्राइडे दोपहर को 2 से 3 बजे, जहां पर आप मेरे साथ जुड़ के कर सकते हैं SSC CGL और CHSL की प्रिपरेशन। और अगर आप तैयारी कर रहे हैं अदर SSC एग्जाम की, जैसे MTS, GD, steno, IMD, Delhi police, तो आप जुड़ सकते हैं सुपर पैक पे, क्योंकि testbook लेकर आया है नवरात्रि सेल। 14 से 16 तारीख तक ये चलने वाली सेल है और आज है 16 तारीख। अगर आपने इसका फायदा नहीं उठाया तो आप फायदा उठा सकते हैं। 7,999 का कोर्स आपको 835 में मिल रहा है और 33% आपको एक्स्ट्रा वैलिडिटी, मतलब 6 महीने पे 2 महीना एक्स्ट्रा। इसमें आप लोग को फाउंडेशन कोर्स भी मिलता है जिससे आप लोग बेसिक टू एडवांस तैयारी कर सकते हैं। पास प्रो मिलता है जिससे आप लोग प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और लाइव मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। डिस्काउंट लेने के लिए सिर्फ आपको क्या करना है, कूपन कोड यूज करना है Gaurav M, G A U R A V M. कैसे करना है वो मैं आपको at the end of class बता दूंगा, कूपन कोड गौरव एम, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा, कह रहे हैं what is the name of the scheme launch to fund infrastructure and social development project in the north east for a period for 4 years from 2022 23 to 2025 26। 2022-23 से 2025-26 तक 4 साल की अवधि के लिए पूर्वोत्तर में बुनियादी ढांचे और सामाजिक विकास परियोजनाओं को वित्त पोषित करने के लिए शुरू की गई योजना का नाम क्या है? क्या वो पीएम नेरल्ड है, पीएम ध्रुव है, पीएम एफएमई है या फिर पीएम डिवाइन है? क्या है यहाँ पे? क्या बात है, यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सर होना चाहिए option number 4 PM divine, PM divine, उनका यहाँ पर बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्या हो जाएगा यहाँ पे? डिवाइन हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए यहां पे अगर आपसे पूछा जाएगा कि डिवाइन का फुल फॉर्म बताइए, तो डीई से क्या हो जाएगा? डेवलपमेंट। क्या हो जाएगा? डेवलपमेंट, ठीक है। आई से हो जाएगा इनिशिएटिव, क्या हो जाएगा? इनिशिएटिव, ठीक है, फॉर नॉर्थ ईस्ट रीजन, ठीक है। एन से हो जाएगा नॉर्थ, ई से हो जाएगा ईस्ट, ठीक है, ईस्ट रीजन, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। Development initiative for north east region जो है ये डिवाइन का फुल फॉर्म हो जाएगा, ये याद रखेंगे। चलिए ठीक है, अब देखिए बहुत सारी योजनाएं स्कीम आती हैं, ठीक है। अभी हाल ही में आपको याद होगा पीएम विश्वकर्मा स्कीम आई थी, ठीक है। पीएम विश्वकर्मा, विश्वकर्मा डे के दिन इसको शुरू किया गया था, ठीक है। सॉरी, यहाँ पे पीएम विश्वकर्मा स्कीम, ठीक है, विश्वकर्मा स्कीम, और ये किससे रिलेटेड है? तो हथकरघा से, ठीक है, आर्टिस्ट से, ठीक है, कारीगर लोग हैं, क्राफ्टमैन हैं, उनसे रिलेटेड है, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। बजट में मिस्टी स्कीम के बारे में बात की गई थी, मिस्टी स्कीम ये किससे रिलेटेड है? तो मैंग्रोव प्लांटेशन से। किससे है? मैंग्रोव प्लांटेशन से है, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। उसके पहले अगर हम बात करें पीएम प्रणाम जो था, पीएम प्रणाम ये किससे रिलेटेड है? तो ये फर्टिलाइजर से है। किससे है? फर्टिलाइजर से रिलेटेड है। तो इस तरीके के क्वेश्चन आपको पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल यहां पे पूछ रहे हैं who was hailed as resident dancer और Tirumala Tirupati Devasthanam for her unique contribution to the promotion of classical dance form. शास्त्रीय नृत्य रूपों को बढ़ावा देने में उनके अद्वितीय योगदान के लिए तिरुमला तिरुपति देवस्थानम जो है निवासी नृत्यक के रूप में सम्मानित किया गया। क्या वो उमा शंकर जी को, सॉरी उमा शर्मा, रुक्मणी देवी अरुंदले, यामिनी कृष्णमूर्ति और रागिनी देवी जी को, किसको किया गया था? यामिनी कृष्णमूर्ति। यामिनी कृष्णमूर्ति जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। अब देखिए यामिनी कृष्णमूर्ति कौन सा डांस परफॉर्म करती है? भरतनाट्यम। किसको करती है? भरतनाट्यम करती हैं, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। भरतनाट्यम जो है कहां परफॉर्म किया जाता है? तमिलनाडु में किया जाता है, ठीक है, तमिलनाडु में। भरतनाट्यम का जो पुराना नाम है, ओल्डेस्ट नेम, ये आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है, ठीक है, ओल्डेस्ट नेम, इसको हम लोग सधीर अट्टम कहते हैं, ठीक है, सधीर अट्टम, ये आपको ध्यान रखना है, सधीर अट्टम, ठीक है। और इसी को हम लोग दसी अट्टम भी कहते हैं, क्या कहते हैं? दसी अट्टम भी कहते हैं, ठीक है। यामिनी कृष्णमूर्ति जो हैं वो दोस्तों भरतनाट्यम तो करती ही करती हैं, साथ में कुचिपुड़ी डांस भी परफॉर्म करती हैं। ये भी क्वेश्चन आपके सीजीएल का ही है, ठीक है, क्योंकि यामिनी कृष्णमूर्ति क्वेश्चन में दी गई थी और ऑप्शन में भरतनाट्यम नहीं था, कुचिपुड़ी डांस था, तो कुचिपुड़ी टिक लगा देना था वहां पर आपको, ठीक है। चलिए आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे, अगले सवाल बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए, in February 2021 through which of the following cases did the Supreme Court rule that in the case when the juvenile offender is under 18 years and above 16 years, he she should be remitted jurisdiction Juvenile Justice Board? कह रहे हैं फरवरी 2021 में निम्नलिखित में से किस मामले के माध्यम से जो है सुप्रीम कोर्ट ने फैसला सुनाया कि जिन मामलों में किशोर अपराधी 18 वर्ष से कम और 16 वर्ष से अधिक का है जो है उसे क्षेत्राधिकार वाले किशोर न्याय बोर्ड को भेज दिया जाना चाहिए। Rahul Sharma versus National Insurance Company, Satbir Singh versus State of Haryana, Lakshmibai Chandra Chandragi versus State of Karnataka या Devilal versus State of Madhya Pradesh. क्या होगा यहाँ पे करेक्ट आंसर? सी ऑप्शन कह रहे हैं शर्मा जी, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? तो चलिए यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा ऑप्शन नंबर जो है फोर यहाँ पे करेक्ट होगा, फोर करेक्ट होगा, ठीक है। Devilal versus Madhya Pradesh, state of Madhya Pradesh, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सुप्रीम कोर्ट किस एक्ट के तहत बनाया गया है, तो ये कई बार पूछा जाता है, तो रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बनाया गया है, ठीक है। कब? रेगुलेटिंग एक्ट 1773 के तहत। एस्टैब्लिश कब किया गया है, तो एस्टैब्लिश किया गया है 1774 पे। कहां पे किया गया था, तो विलियम फोर्ट। और विलियम फोर्ट कहां पर है, तो विलियम फोर्ट आपको देखने को मिलेगा कोलकाता में, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, Which part, देखिए which part of the constitution of India contains the provision of union executive. Union executive की बात कर रहे हैं। भारत के संविधान के किस भाग में संघ कार्यपालिका का प्रावधान शामिल है? भाग पांच में, भाग तीन में, भाग चार में और भाग छह में। सिंपल सा क्वेश्चन, भाग पांच, भाग पांच जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाग तीन में तो फंडामेंटल राइट है, क्या है? फंडामेंटल राइट है, ये ध्यान रखना है, ठीक है। और फंडामेंटल राइट को ही इन लोगों ने भाग तीन को ही क्या कहा है? मैग्ना कार्टा। ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपसे कि किस भाग को मैग्ना कार्टा कहते हैं, तो भाग तीन। भाग चार में आपको क्या मिलेगा? भाग चार मिलेगा डीपीएसपी। डीपीएसपी का मतलब है directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देश। और भाग छह में आपको मिलेगा स्टेट, ठीक है, स्टेट एग्जीक्यूटिव, जुडिशरी, सब इसमें आपको मिलेगा, ठीक है। तो ये भी आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये रहा, Which of the following countries won the highest number of gold medal in the Tokyo Paralympic? ठीक है, टोक्यो पैरालंपिक, ओलंपिक नहीं कह रहे, पैरालंपिक, ठीक है। निम्नलिखित में से किस देश ने टोक्यो पैरालंपिक 2020 में सबसे अधिक स्वर्ण पदक जो है जीते थे? ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, चाइना और यूएसए। किसने जीता था? यहां पे कुछ लोग कह रहे सर यूएसए होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर ऑप्शन नंबर सी होना चाहिए। तो जो लोग यहां पर ऑप्शन नंबर सी कह रहे हैं चाइना, चाइना, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चाइना यहां पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए चाइना ने जो है गोल्ड 96 जीते थे, 96, ठीक है। और टोटल मेडल अगर मैं बात करता हूं तो टोटल मेडल इन्होंने जीते थे 207, अब हाँ 207 जीते थे, ठीक है। अब देखिए यहां पे बात की पैरालंपिक्स की, हो सकता है आपके एग्जाम में ओलंपिक पूछ ले, ठीक है। ओलंपिक आपको ध्यान रखना है, ओलंपिक जो लास्ट हुआ था वो कब हुआ था? 2020 में हुआ था। और ये कहां पर हुआ था? टोक्यो। कहां पे? टोक्यो जापान में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। जहां पे ओलंपिक होता है वहीं पे पैरालंपिक भी होता है, राइट, ये भी ध्यान रखिएगा। अब देखिए ओलंपिक में अगर हम बात करें, भारत की रैंक अगर आपसे पूछी जाएगी तो वो कौन सी थी? फोर्टी एट्थ रैंक थी। कौन सी? फोर्टी एट्थ रैंक थी इंडिया की। भारत ने कितने मेडल जीते थे? 7 मेडल जीते थे। गोल्ड कितना जीता था? 1 जीता था, ठीक है। सिल्वर कितना जीता था? सिल्वर 2 जीते थे, ब्रॉन्ज 4 जीते थे और टोटल हो गए 7। ये आपके एग्जाम में पूछा गया था कि सिल्वर कितने मेडल जीते थे भारत ने, ये क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, ठीक है। चलिए अब देखिए ओलंपिक की अगर मैं बात करूं तो ये 4 साल पे होता है, 4 इयर्स के गैप पे होता है। अभी 2020 में हुआ था, अब 2024 में होगा। 2024 में कहां पर होगा? पेरिस में होगा, पेरिस फ्रांस में होगा, ठीक है। फिर उसके बाद कब होगा? 2028 में होगा। 2028 में कहां पर होगा? तो ये लॉस एंजलिस यूएसए में होगा, ठीक है। फिर उसके बाद कहां पर होगा? फिर उसके बाद 2032 में होगा। 32 में कहां पर? ब्रिस्बेन में होगा। कहां पे? ब्रिस्बेन। और ब्रिस्बेन कहां पर है? ऑस्ट्रेलिया। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन करंट अफेयर का ये बन सकता है कि बताइए कि क्रिकेट को किस वर्ष में जो है इंट्रोड्यूस किया जाएगा ओलंपिक में, तो 2028 में किया जाएगा लॉस एंजलिस यूएसए में। ये 2023 का करंट अफेयर है, ये भी ध्यान रखना है, ठीक है। चलें आगे की तरफ, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे, लेकिन 140 लोग लाइव हैं, फटाफट से लाइक और शेयर करते हुए 200 की तरफ लेके चलते हैं।
अगला क्वेश्चन है, विच ऑफ द, ये तो हो चुका है, हाँ जी, which of the following countries has hosted the three Asian Games. ध्यान से सुनिएगा, यहां पे कह रहे हैं निम्नलिखित में से किस देश ने तीन एशियाई खेलों की मेजबानी की है? साउथ कोरिया, फिलीपींस, जापान और इंडिया। किसने किया है? इंडिया तो पहले ही आप लोग यहां पे एलिमिनेट कर सकते हो क्योंकि इंडिया ने तीन बार किया नहीं है, है ना। यहां पे कह रहे हैं सर होना चाहिए फिलीपींस, कुछ लोग कह रहे हैं सर यहां पे साउथ कोरिया होना चाहिए। तो जो लोग यहां पे साउथ कोरिया साउथ कोरिया कह रहे हैं उनका बिल्कुल यहां पर क्या हो जाएगा, करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, करेक्ट आंसर साउथ कोरिया होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहां पे साउथ कोरिया कब कब किया है, तो 1986, 1986, ठीक है, 2002 और 2014, ठीक है। भारत, इंडिया ने कब कब किया है, तो इंडिया ने दो बार किया है। दो बार कब? एक तो उन्नीस सौ इक्यावन में जब एशिया खेलों की शुरुआत हुई थी, न्यू दिल्ली में हुआ था, ठीक है, न्यू दिल्ली इंडिया, ठीक है। दूसरा कब हुआ था? उन्नीस सौ बयासी में, ठीक है, उन्नीस सौ बयासी न्यू दिल्ली, ठीक है, इंडिया, ये भी आपको ध्यान रखना है। और उन्नीस सौ बयासी में ही मैस्कट को इंट्रोड्यूस किया गया था, मैस्कट मतलब शुभांकर, और शुभांकर क्या था? अप्पू, अप्पू द एलिफेंट, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। अभी एशियन गेम हुए हैं हाल ही में, ठीक है, एशियन गेम 2022 हुआ है, लेकिन हुआ कब है? 2023 में। और 2023 में कहां पर हुआ है? हांगझोउ चाइना में। कहां पे? हांगझोउ चाइना में हुआ है, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए ये पूछा जाएगा कि बताइए इसमें पहली रैंक किसकी थी, तो आप फर्स्ट रैंक याद रखिएगा चाइना की थी, ठीक है। सेकंड रैंक किसकी थी? जापान की थी। किसकी थी? जापान की थी, ठीक है। थर्ड रैंक किसकी थी? कोरिया की, ठीक है। और फोर्थ रैंक जो थी वो थी इंडिया की, ठीक है। अब देखिए अब तक का सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन रहा है इंडिया का, तो इससे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। अब हम लोग 2024 सीजीएल की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उसमें तो डेफिनेटली बनने वाले हैं, है ना। तो आपको ध्यान रखना है भारत ने 107 मेडल जीते थे, ठीक है, उसमें से गोल्ड मेडल 28 जीते थे, सिल्वर जो है 38 जीते थे, ब्रॉन्ज जो है 41 जीते थे, ये आपको ध्यान रखना है। सबसे ज्यादा हमने गोल्ड किस खेल में जीता था? तो शूटिंग में जीता था। शूटिंग में हम लोगों ने 7 गोल्ड जीते। कितने? 7 गोल्ड जीते, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। आगे बढ़े अगले क्वेश्चन पे। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। Who led the English army in the battle of Buxar? देखिए बक्सर के युद्ध में अंग्रेजों ने जो है सेना की नेतृत्व किसने किया था? अंग्रेजों की सेना को Lord Clive, William Henry Sleeman, Hector Munro और चार्ल्स इरेकोट। जल्दी से बताइए। यहां पे कह रहे सर हेक्टर मुनरो होना चाहिए, तो जो लोग हेक्टर मुनरो हेक्टर मुनरो कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, यहाँ पे याद रखेंगे हेक्टर मुनरो। अभी देखिए ये हुआ कब? ये हुआ 1764 में, ठीक है, 1764 में हुआ था, ये आपको ध्यान रखना है। अंग्रेजों ने लीड की थी, ठीक है, अंग्रेजों की तरफ से किसने? हेक्टर मुनरो ने लीड किया था। क्या? बैटल ऑफ बक्सर की बात कर रहे हैं। लेकिन सभी लोग मुझे कमेंट करके बताएंगे, होमवर्क लिख लीजिए, किस ट्रीटी के साथ ये जो है युद्ध समाप्त हुआ था, किस ट्रीटी के साथ ये युद्ध समाप्त हुआ था। मतलब ट्रीटी ऑफ सूरत हुआ, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद हुआ, ट्रीटी ऑफ बॉम्बे हुआ, कौन सी ट्रीटी हुई थी? सोलह सत्रह सौ पैंसठ में, ठीक है, चौसठ तक तो लड़ाई, पैंसठ में फिर ट्रीटी हुई और उसके बाद इसको खत्म कर दिया गया, राइट।
यहाँ पे देखिए कई लोग आंसर कर रहे हैं, होमवर्क लिख लीजिए दोस्तों, होमवर्क फर्स्ट होमवर्क है, ठीक है, फर्स्ट होमवर्क कमेंट बॉक्स में आंसर करना है। चलिए अच्छा देखिए कई बार ये पूछा जाता है कि बताइए लॉर्ड क्लाइव ने किसको कब लीड किया था, तो आपको याद होगा सत्रह सौ सत्तावन की क्रांति, जिसको हम लोग कहते हैं बैटल ऑफ पलासी। क्या कहते हैं? बैटल ऑफ पलासी, ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है, बैटल ऑफ पलासी। पलासी सत्रह सौ सत्तावन में लॉर्ड क्लाइव ने लीड किया था। किसके किसके बीच में हुआ था? तो दोस्तों याद रखेंगे बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला, सिराजुद्दौला के बीच में, सिराजुद्दौला वर्सेस जो है ईस्ट इंडिया कंपनी, ठीक है, लीड कर रहे थे लॉर्ड क्लाइव, ठीक है। धोखा किसने दिया था? सिराजुद्दौला को। किसने धोखा दिया था? ऐसे क्वेश्चन भी बनेंगे अब, ठीक है, क्योंकि सीजीएल जो है अब कहीं ना कहीं डीप में जाएगा क्वेश्चन पूछने। किसने धोखा दिया था बताइए? बोले यहाँ पे सर मीर जाफर ने धोखा दे दिया था, अपनी टीम लेके ही भाग गया था, ठीक है, तो मीर जाफर, ठीक है, मीर जाफर ने धोखा दिया। उस समय जीएफ ईएफ तो होती नहीं थी, तो जीएफ का टेंशन ही नहीं था कि धोखा देगा, धोखा देने वाले थे दोस्त लोग, ठीक है। चलिए हंसी मजाक की बातें हैं, अगले क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल, Which of the following amendments to the Indian Constitution made the right to property a legal right in place of a fundamental right? ठीक है, भारतीय संविधान में निम्नलिखित में से किस संशोधन ने संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार के स्थान पर कानूनी अधिकार बना दिया? क्या वो चालीसवां था, अड़तालीसवां, चौवालीसवां या पैंतालीसवां? चौवालीसवां, चौवालीसवां, बहुत ही बढ़िया, चौवालीसवां करेक्ट होगा। देखिए राइट टू प्रॉपर्टी पहले क्या था? मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट था। किसमें था? आर्टिकल 31 में मौजूद था। किस भाग में था? तो डेफिनेटली भाग 3 में था। अब उसके बाद राइट टू प्रॉपर्टी को क्या कर दिया गया? लीगल राइट, मतलब कानूनन अधिकार कर दिया गया, ठीक है। अब उसके बाद बात करेंगे तो आर्टिकल 300 ए में इसको रख दिया गया और भाग जो है ये 12 में रख दिया गया। किस संशोधन के तहत इसको किया गया था? तो अभी आप लोगों ने बताया 44वें संशोधन के तहत, लेकिन क्वेश्चन बनता है किस ईयर में, तो 1978, ठीक है। बाकी ये तो क्वेश्चन आ ही चुका है, ये सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हम लोग कर रहे हैं अभी, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए, देखिए चंगई डांस, चंगई डांस, और अगर किसी को दोस्तों पेपर देखना है तो 17 जुलाई 2023 शिफ्ट 2 का पेपर कर सकते हैं, ठीक है, उसमें आपको ये सारे क्वेश्चन मिल जाएंगे, ठीक है। चंगई नृत्य जो है किस भारतीय राज्य से संबंधित है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, नागालैंड और झारखंड। चंगई डांस, यहां पे कह रहे सर नाम देख के ही लग रहा है ये तो, यहां पे कई लोग कह रहे हैं नागालैंड होना चाहिए, ओके, बाकी लोग चले, जो लोग यहाँ पे नागालैंड नागालैंड कह रहे हैं उनका करेक्ट आंसर हो जाए, क्योंकि देखिए चंगई करके दोस्तों ना मध्य प्रदेश, ना महाराष्ट्र, ना झारखंड। हाँ, कंफ्यूजिंग अगर करना होता ना एग्जामिनर को तो पता है आपको क्या ऑप्शन देते, मिजोरम, नागालैंड, मणिपुर और त्रिपुरा, फिर दोस्तों दिक्कत आ जाती। एग्जामिनर चाहता था आप इसको आंसर करें तो आप यहाँ पे नागालैंड कर दीजिए, नो इशू, ठीक है। नागालैंड की अगर हम बात करें, यहाँ की सीएम कौन है, तो नेफ्यू रियो है। कौन है? नेफ्यू रियो है, ये याद रखिएगा। आपसे पूछा जाता है कि हॉर्नबिल फेस्टिवल जो यहाँ पे मनाया जाता है वो किस महीने में मनाया जाता है? दिसंबर, ये पूछा जा चुका है। कितने दिन का त्योहार होता है ये भी पूछा जा चुका है, 10 डेज का होता है, 1 दिसंबर से लेके 10 दिसंबर तक मनाया जाता है। एक सवाल ये भी पूछा गया कौन सी ट्राइब इसको सेलिब्रेट करती है, तो नागा ट्राइब करती है, ये भी आपको ध्यान रखना है।
आपको नागालैंड में ही एक राष्ट्रीय उद्यान मिलेगा जो कि है इतांकी राष्ट्रीय उद्यान, इतांकी नेशनल पार्क। इसको नतांकी नेशनल पार्क भी कहा जाता है, ये भी याद रखेंगे, ठीक है। चले आगे की तरफ। अब जैसे एक बार आपसे पूछा गया था कि सरहुल डांस जो है, सरहुल डांस ये कहां पे परफॉर्म किया जाता है, तो ये झारखंड में परफॉर्म किया जाता है। कौन सा? सरहुल, ठीक है। झूमर पूछ लेंगे तो झूमर डांस जो है ये भी झारखंड, झूमर डांस वैसे हरियाणा में भी किया जाता है, ठीक है। अगर झूमर झारखंड हरियाणा दोनों है तो दोनों बोथ होगा आंसर। अगर सिर्फ दिया है कि यहाँ पे बताइए झारखंड या हरियाणा में, तो किसी एक को टिक लगा सकते हैं जो भी दिया होगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पे। अच्छा, which is the national fruit of Bangladesh, not India, ठीक है। बांग्लादेश का राष्ट्रीय फल कौन सा है? क्या वो पोमेग्रेनेट है, मैंगो है, एप्पल है या फिर जैकफ्रूट है? क्या होगा यहाँ पे? डी ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं सर ए ऑप्शन होना चाहिए, सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं, लेकिन दो भी यहाँ पे कह रहे हैं डी, डी ऑप्शन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, तो यहाँ पे होगा जैकफ्रूट। अच्छा, चाइना का कौन सा है? चाइना, चाइना का तो आप लोगों ने कीवी खाया, kiwi, kiwi fruit, kiwi, kiwi bird का भी नाम है, तो कीवी फ्रूट जो है इन लोग का क्या है, ये नेशनल फ्रूट है। किसका? चाइना का। हमारे भारत का कौन सा है? हमारे भारत का मैंगो है, कोई दिक्कत की बात ही नहीं है, है ना। और फिर आपको बताना है कमेंट करके इनका कोई फ्रूट है या नहीं है, ठीक है। ये होमवर्क नंबर 2 है। फ्रूट खाते भी है कि नहीं खाते पता नहीं। चलिए आगे बढ़े, तो आप लोग को कमेंट करके बताना है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल आपकी स्क्रीन, अच्छा बांग्लादेश की बात कर रहे थे तो बांग्लादेश की आपको याद रखना है सीएम कौन है, सीएम थोड़ी है, पीएम कौन है, तो शेख हसीना। कौन है? शेख हसीना, ये ध्यान रखिएगा। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि राष्ट्रपति मतलब प्रेसिडेंट कौन है, तो प्रेसिडेंट याद रखेंगे मोहम्मद शहाबुद्दीन, ठीक है, मोहम्मद शहाबुद्दीन यहाँ के राष्ट्रपति हैं, ये याद रखेंगे। इंडिया सबसे बड़ी सीमा साझा करता है तो बांग्लादेश के साथ कितनी सीमा साझा करता है? 4096 किलोमीटर की सीमा साझा करता है। बांग्लादेश की कैपिटल क्या है? ढाका है, ठीक है, ढाका कैपिटल है। करेंसी अगर पूछ ली जाए तो करेंसी है टका, क्या है? टका है। और यहाँ का नेशनल गेम पूछ लिया जाए तो नेशनल गेम याद रखिएगा वो कौन सा है? कबड्डी है या फिर वॉलीबॉल, तो कबड्डी इन लोग का राष्ट्रीय खेल है, ठीक है। अच्छा, कबड्डी से याद आया, अभी करंट अफेयर में आप लोगों ने देखा होगा कि 2023 में, 2023 में प्रो जो कबड्डी लीग होती है उसके सबसे महंगे खिलाड़ी कौन बने हैं? पवन बने हैं क्या? जल्दी से बताइए, पवन, ठीक है, कितने में गए? 2.6 करोड़ में गए, ठीक है। किस टीम से पार्टिसिपेट करते हैं वो आप बताइएगा। आगे बढ़े, चलिए अगले सवाल पढ़ते हैं। 170 लोग लाइव है, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके लिए, अच्छा, which of the following reforming societies believe Vedas to be the fountain of all the knowledge? कह रहे हैं निम्नलिखित में से कौन सी जो है सुधारवादी समाज वेदों को सभी ज्ञान का स्रोत मानता था? थियोसॉफिकल सोसाइटी, प्रार्थना समाज, आर्य समाज या फिर ब्रह्मो समाज मानता था? कौन मानते थे? तो यहां पे कह रहे सर आर्य समाज मानता था, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं, कौन मानता था?
चलिए सबके अलग अलग आंसर आ रहे हैं, लेकिन जो लोग आर्य समाज कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये याद रखेंगे, ठीक है। क्या हो जाएगा यहाँ पे? आर्य समाज करेक्ट आंसर होगा, ये आपको ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पे याद पूछा जाएगा कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी, तो ये हुई थी 1875 में, ठीक है, 1875 में। किसने किया था? तो दयानंद सरस्वती जी ने किया था। सवाल यहाँ पर ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है आपके एग्जाम में, ठीक है, ये तो पूछा ही गया है, ये भी पूछा जा चुका है कि दयानंद सरस्वती जी का असली नाम क्या था, रियल नेम। तो रियल नेम क्या, मूल शंकर जी था क्या इनका नाम? सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइए यस और नो। अगर यस है तो आगे बढ़ेंगे, नो है तो फिर आप लोग बताएंगे फटाफट से। सभी लोग बताइए यहाँ पे, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे नहीं याद है, नहीं याद है बोल रहे हैं, भाई याद होना चाहिए, राइट। चलिए अगले क्वेश्चन पर। अच्छा प्रार्थना समाज की बात करें तो आत्माराम पांडुरंगा, किसने? आत्माराम पांडुरंगा, ठीक है, आत्माराम पांडुरंगा ने स्थापित किया था, ठीक है, पांडुरंगा ने। किस वर्ष में किया था? 1867 में, 1867 में। ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन रॉय। किसने? राजा राम मोहन रॉय, ये भी आपको ध्यान रखना है। कब किया था राजा राम मोहन रॉय जी ने? तो 1828 में किया था, ठीक है। आपको सभी लोग को कमेंट करके बताना है सेकंड होमवर्क, थियोसोफिकल सोसाइटी को किसने जो है यहाँ पे फाउंड किया था, ठीक है। कमेंट बॉक्स में बताइएगा कौन सा थियोसोफिकल सोसाइटी को किसने फॉर्म किया था। अगले क्वेश्चन बढ़े, चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। यहां पर कह रहे which of the following pairs pairs of musical musician and their instrument incorrect, incorrect गलत है, ठीक है। निम्नलिखित में से संगीतकारों और उनके वाद्य यंत्रों की कौन सी जोड़ी गलत है? बिस्मिल्लाह खां सहनाई, पंडित रामनारायण सरोद, एन राजम वायलिन और पंडित रविशंकर सितार। कौन सा इनमें से गलत है? कह रहे सर बी ऑप्शन गलत लग रहा है, ओके। बाकी लोग क्या कहते हैं? चलिए जो लोग यहाँ पे बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। बी ऑप्शन क्यों गलत होगा ये भी सवाल उठता है। सरोद से नहीं है अगर पंडित रामनारायण तो ये किससे संबंधित है? तो पंडित रामनारायण जो है ये सारंगी से है। किससे है? सारंगी से संबंधित है। सरोद जो है, सरोद बजाने वाले दोस्तों म्यूजिशियन जो है, संगीतकार, वो कौन है? फेमस उस्ताद अमजद अली खान, ठीक है, उस्ताद अमजद अली खान, ठीक है। और इन ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि किसको सरोद सम्राट कहा जाता है, तो इन्हीं को सरोद सम्राट कहा जाता है और ये सीजीएल का क्वेश्चन है, ठीक है। चलिए बाकी सारे के सारे करेक्ट मैच हैं, बिस्मिल्लाह खां सहनाई से, एन राजम वायलिन से और पंडित रविशंकर जो हैं ये सितार से संबंधित है, ठीक है। चलिए अगला question, the second five year plan, ठीक है, had a major goal of achieving which of the following targets। कह रहे हैं कि दूसरी पंचवर्षीय योजना जो थी उसका प्रमुख लक्ष्य निम्नलिखित में से किस लक्ष्य को प्राप्त करना था? Self reliant and self generating economy, growth with stability, rapid industrialization with the focus on heavy industry या ग्रोथ विथ सोशल जस्टिस।
ऑप्शन नंबर कह रहे हैं सर सी होना चाहिए, सी सी, तो करेक्ट आंसर होगा भाई सी, ठीक है। अब देखिए पंचवर्षीय योजना की हम लोगों ने बात कर चुके हैं कई बार, आपको याद रखना है ये कहां से लिया गया, यूएसएसआर से। ये क्वेश्चन टफ नहीं है, टफ ये है कि कब शुरू हुआ था यूएसएसआर में, 1928 में हुआ था, हमारे देश में नहीं, यूएसएसआर में। किसने लाया था वहां पे, तो जोसेफ स्टालिन। ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है, लेकिन अभी तक पूछा नहीं गया, हो सकता है आने वाले एग्जाम्स में पूछ लिया जाए। पंचवर्षीय योजना जो है ये भारत में कब शुरू हुआ, तो उन्नीस सौ इक्यावन में शुरू हुआ था। अब पंचवर्षीय है तो पांच साल चलेगा, तो उन्नीस सौ छप्पन तक चलेगा, ये पहला हो गया, ठीक है, पहला। हमसे तो पूछ रहे थे कि और पहले का उद्देश्य क्या था, एग्रीकल्चर, ठीक है, पहले का एग्रीकल्चर उद्देश्य था, ये भी याद रखेंगे। हैरोड डोमर मॉडल पे बेस था, किस पे, हैरोड डोमर मॉडल पे बेस था। टारगेट हमने बहुत कम रखा था, 2.7 का रखा था, 3.5 अचीव हुआ था, राइट। ये तो हो गया पहला, ठीक है, फर्स्ट। सेकंड अगर हम बात करते हैं तो सेकंड स्टार्ट हुआ था 1956 से लेके 1961 तक हुआ था, ठीक है। और ये किस पे बेस था, तो पीसी महालनोबिस मॉडल पे। किस पे था, पीसी महालनोबिस मॉडल पे था, ये भी आपको ध्यान रखना है। और इसका मेन फोकस था इंडस्ट्री, क्या था, इंडस्ट्री था, ये याद रखेंगे। थर्ड फाइव ईयर प्लान की अगर मैं बात करता हूं तो 1961 से लेकर 1966 तक था, और ये था, इसको हम लोग कहते हैं गाडगिल योजना, क्या कहते हैं, गाडगिल योजना के नाम से जाना जाता है। और इसमें ग्रोथ रेट हमारी बहुत कम हुई थी, क्योंकि आपको पता है इसमें दो युद्ध हुए थे, उन्नीस सौ एक तो बासठ वाला और उन्नीस सौ पैंसठ वाला, मतलब उन्नीस सौ बासठ में इंडिया जो है चाइना और उन्नीस सौ पैंसठ में इंडिया पाक वॉर, ठीक है। तो ये भी याद रखेंगे, ये आपसे पूछा जाता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपसे कह रहे हैं seismograph is used to measure dash. देखिए फिजिक्स का आपसे क्या पूछ रहे हैं, इंस्ट्रूमेंट पूछ रहे हैं, ठीक है। सीस्मोग्राफ का उपयोग जो है डैश मापने के लिए किया जाता है, rain, precipitation, underground water level, earthquake या अंडरग्राउंड मिनरल कंटेंट। सीस्मोग्राफ से आप क्या मेजर करोगे, तो यहां पे कह रहे हैं सर अर्थक्वेक होना चाहिए, तो जो लोग यहां पर अर्थक्वेक अर्थक्वेक कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा, अर्थक्वेक करेक्ट आंसर होगा। अब देखिए कई बार ये सवाल पूछा जाता है कि ब्लड प्रेशर जो है इसको मापने के लिए कौन सा इंस्ट्रूमेंट हम यूज करते हैं, तो स्फाइग्नोमैनोमीटर का, किसका, स्फाइग्नोमैनोमीटर का इस्तेमाल किया जाता है। किसको मेजर करने के लिए, ब्लड प्रेशर को मेजर करने के लिए। कई बार आपसे पूछते हैं गहराई मतलब डेप्थ को मेजर करना है, तो आप किसका इस्तेमाल करेंगे, फैथोमीटर का इस्तेमाल करेंगे। किसका, फैथोमीटर का इस्तेमाल करेंगे। ह्यूमिडिटी अगर आपको मेजर करनी है, ठीक है, उमस को मेजर करना है, तो आपको हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा। किसको, हाइग्रोमीटर का इस्तेमाल करना पड़ेगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े। अच्छा देखिए, एक अर्थक्वेक से याद आया, आपको याद होगा कि टर्की में, टर्की में जब अर्थक्वेक आया था तो भारत ने कौन सा ऑपरेशन चलाया था, ठीक है, ये तो 2023 का न्यूज है, तो ये आपको ध्यान रखना है। तो ऑपरेशन चलाया था कौन सा, दोस्ती, हमने दोस्ती का हाथ बढ़ाया था, तो ऑपरेशन दोस्त चलाया था, ये याद रखिएगा। अभी देखिए इजराइल में बहुत सारे लोग फंस गए हैं, ठीक है, बहुत सारे भारतीय फंस गए इजराइल में। अब इजराइल में फंस गए तो हमने ऑपरेशन क्या चलाया वहां से निकालने के लिए, ऑपरेशन अजय, ठीक है, 2023 में न्यूज में है। और इजराइल ने हमास के विरुद्ध जो ऑपरेशन चलाया उसका नाम है ऑपरेशन आयरन स्वॉर्ड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं।
This event is celebrated to mark the जो है resurrection of Christ, identify the event. कह रहे हैं यह कार्यक्रम ईसा मसीह के जो है पुन-, पुनरुत्थान के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। घटना को पहचानिए, ईस्टर, क्रिसमस, होली, थर्सडे या फिर गुड फ्राइडे। क्या बोलेंगे फटाफट बताइए। यहां पे क्या सर ईस्टर होना चाहिए, ओके। बाकी लोग चलिए, जो लोग ईस्टर ईस्टर कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ईस्टर। और ईस्टर जो है ये आपका 22 मार्च से 25 अप्रैल के बीच में होता है, ये भी याद रखेंगे। चलिए, अच्छा आपसे पूछा जाता है पारसी के नव वर्ष को क्या कहते हैं, न्यू ईयर। ये आपके एग्जाम में पूछा गया है कि पारसी का न्यू ईयर जो होता है उसको हम लोग क्या कहते हैं, सभी लोग कमेंट करके फटाफट से बताएंगे। क्या बोला जाता है? नवरोज। वेरी गुड, जो लोग नवरोज कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर क्या होगा, Navroz is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, Which of the following is another name for starch found mainly in the pulp of seed, fruit, tuber, root and stem of plants, especially in corn, potatoes, wheat and rice? कहने निम्नलिखित में से कौन सा स्टार्च का दूसरा नाम है जो मुख्य रूप से बीज, फल, कंद, जड़ों और पौधों के तनों के में के गूदे में पाया जाता है, विशेष रूप से मकई, आलू, गेहूं और चावल। क्या अमाइलम, जेंथम, ओलेस्ट्रा और सैपोनिन? क्या कहते हैं ये दोस्तों प्लांट किंगडम का क्वेश्चन है, ठीक है, प्लांट किंगडम बायोलॉजी में। यहां पे कह रहे हैं सर होना चाहिए जेंथम, जेंथम, कई लोग कह रहे हैं सेपोनिन होगा, करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा अमाइलम कहा जाता है। क्या अमाइलम कहते हैं। अच्छा, स्टार्च जो है हम दोस्तों जब खाते हैं तो स्टार्च हमें उस, उससे भी मिलता है। तो हमारे से पूछा जाता है कि बताइए स्टार्च का पाचन कहाँ पे होता है, तो माउथ में जो है कार्बोहाइड्रेट, क्या कार्बोहाइड्रेट और जो है स्टार्च का पाचन होता है, ये याद रखिएगा। माउथ में जो है कौन से एंजाइम फॉर्मेशन होते हैं, तो एंजाइम फॉर्मेशन भी याद रखिएगा। एक होता है टाइलिन, क्या होता है टाइलिन, और कहते हैं अमाइलेज, क्या कहते हैं अमाइलेज कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अगला सवाल, Which of the following system of the Delhi Sultanate had a influence on the Bahmani and Vijayanagar kingdom? Delhi सल्तनत की निम्नलिखित में से किस व्यवस्था को बाहमनी और विजयनगर साम्राज्यों पर प्रभाव था? वालिस या फिर चहलगानी, बितिक्षी और इक्तादारी। क्या होगा करेक्ट आंसर? यहां पे कह रहे सर वालिस होना चाहिए, कुछ कह रहे हैं इक्तादारी होना चाहिए, सबके अलग अलग आंसर, लेकिन मैं आपको बता दूं जो लोग इक्तादारी कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ठीक है, इक्तादारी क्या हो जाएगा, इक्तादारी करेक्ट होगा। अब देखिए यहाँ पे दिल्ली सल्तनत की बात है, ये तो पांच सल्तनत ने राज किया था दिल्ली पे, ठीक है। तो आपसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर पूछ लिया जाता है कई बार, क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर एक ही ऑप्शन में दे देंगे, कहेंगे कि जमाइए क्रमशः में, ठीक है। तो आपको ध्यान रखना, पहले आई थी स्लेव डायनेस्टी, कौन सी आई थी? स्लेव। दूसरे नंबर पर आई थी खिलजी, कौन सी आई थी? खिलजी आई थी। तीसरे नंबर पर आई थी कौन सी? तुगलक डायनेस्टी, कौन सी? तुगलक डायनेस्टी। चौथे नंबर पर आई थी सैयद, कौन सी? सैयद डायनेस्टी, ठीक है। और पांचवें नंबर पर आई थी लोधी डायनेस्टी, कौन सी? लोधी डायनेस्टी।
स्लेव डायनेस्टी आई थी 1206 में और 1290 तक राज की थी, ठीक है। खिलजी डायनेस्टी आई थी 1290 में और 1320 तक राज की थी। तो स्मॉलेस्ट अगर आपसे पीछा, पूछा जाए कि सबसे कम समय तक किसने राज किया, तो खिलजी डायनेस्टी। तुगलक आई थी 1320 में और 1414 तक राज किया था, ठीक है। तो लॉन्गेस्ट पीरियड जो था वो किसका था? तुगलक का था। सैयद जो आई थी वो 1414 से लेके 1451 तक राज किया था और लोधी जो आई थी वो आई थी 1451 में और 1526 तक राज किया था। अब फाउंडर पूछ लिए जाते हैं, स्लेव डायनेस्टी का फाउंडर कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक। कौन था? कुतुबुद्दीन ऐबक था इसका फाउंडर। खिलजी डायनेस्टी का जलाल उद्दीन खिलजी। कौन? जलाल उद्दीन खिलजी था। तुगलक का गियास उद्दीन तुगलक था। कौन था? गियास उद्दीन तुगलक था। सैयद का कौन था? खिज्र खां था। कौन था? खिज्र खां था, ठीक है। और लोधी का कौन था? बहलोल लोधी था। ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़े। 180 लोग लाइव हैं दोस्तों, फटाफट से एक बार लाइक और शेयर करते हुए 200 के ऊपर लेके चलेंगे। अगला क्वेश्चन है, what is the product formed when the CH3CH2OH react with O2। कह रहे हैं जब दोस्तों CH3CH2OH react करेगा ऑक्सीजन के साथ तो प्रतिक्रिया करते हैं तो क्या उत्पाद मिलता है? H2O plus heat, CO2 H2O और heat and light, CO2 H2O light, CO2 heat and light. क्या मिलेगा जब ये रिएक्शन करेंगे? फटाफट से बताइए। यहां पे कह रहे हैं सर बी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। तो जो लोग यहां पर बी ऑप्शन बी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब देखिए सबसे पहले सवाल ये उठता है, अगर मैं आपसे ये पूछ लूं ये आखिर फॉर्मूला किसका है, तो अब आप यहां पे कार्बन काउंट कर लीजिए। क्या कर लीजिए? Carbon count. कार्बन आपने कहा कि सर एक है ये कार्बन, ये दो है, तो हमने दो को कहा था एथ, आपको याद है मैथ कहा था एक को, ठीक है, एथ कहा था दो को और प्रोप कहा था तीन को। तो यहां पे तो हमें दो मिल रहे हैं, तो मतलब एथ तो आएगा ही आएगा। OH लगा है मतलब अल्कोहल है, ये OH लगा मतलब अल्कोहल है, और अल्कोहल में लास्ट में आता है ऑल, ठीक है। तो हमारे पास एथ है और ऑल लगेगा तो ये बनता है इथेनॉल। क्या बनता है? इथेनॉल। इथेनॉल का ये फॉर्मूला है। तो जब हम रिएक्ट करते हैं CH3 CH2OH का रिएक्शन किसके साथ कर रहे हैं? हम कर रहे हैं ऑक्सीजन के साथ। तो ऑक्सीजन के साथ जब करते हैं तो ये हमें देता है CO2, CO2 plus H2O plus heat plus light देता है। अब देखिए यहाँ पे बैलेंस कर सकते हैं आप लोग, C कितने हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे देखिए एक और दो, C मिल रहे हैं दो, ठीक है। अगर मैं यहाँ पे बैलेंस करूंगा दो तो ऑक्सीजन चार हो जाएगा, और चार यहाँ पर है तो दो यहाँ पर है और एक यहाँ पे तीन, तो आप इसको बैलेंस कर लेंगे तो उसको हम लोग बैलेंस इक्वेशन कहते हैं। और ये आपको एग्जाम में पूछा भी जाता है, कई बार बैलेंस करने को दे दिया जाता है, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, what was the function of an officer called Samaharta. ठीक है, कह रहे हैं समाहर्त नामक जो अधिकारी का क्या कार्य था, क्या reserve the state treasury, tax assessment, security assurance या फिर टू कॉरेस्पॉन्ड। क्या होगा करेक्ट आंसर?
यहां पर कह रहे सर होना चाहिए ए ऑप्शन, ओके। चलिए जो लोग यहां पर कह रहे हैं ए ऑप्शन, ए ऑप्शन, उनका गलत होगा। यहां पे करेक्ट आंसर होगा option number B, tax assessment correct answer हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी होगा, ये ध्यान रखिएगा। सामर्थ्य जो है वो टैक्स असेसमेंट के लिए ये शब्द यूज किया जाता था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब यहाँ पे दोस्तों अभी हम लोगों ने एक पेपर सॉल्व किया है, अब हम दूसरा पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं। 25 क्वेश्चन आपके हो चुके हैं, 14 जुलाई 2023 शिफ्ट 3 का पेपर है, इससे पहले हम 17 जुलाई शिफ्ट 2 का पेपर कर रहे थे, ठीक है। अगला देखिए question, Ambubachi Mela is held in which of the following temples of the north east India? Ambubachi Mela उत्तर पूर्व भारत के किस मंदिर में आयोजित किया जाता है? क्या वो दक्षिणेश्वर काली का, काली है, भुव, यहाँ पे भुवनेश्वरी है, बिले या फिर बिलेश्वर है, या फिर कामाख्या मंदिर है? तो यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं सर कामाख्या देवी मंदिर, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। और कामाख्या देवी मंदिर कहां पर है? असम में है, ये आपको ध्यान रखना है। अब सवाल ये उठता है कि आखिर ये किस मंथ में मनाया जाता है, तो बड़ा कंफ्यूजिंग होता है। तो जून जुलाई मंथ याद रखिए, जून या फिर जुलाई मंथ में इसको सेलिब्रेट किया जाता है। ये एक मेला है अंबुबाची मेला, ठीक है। आगे बात करें, ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते। अच्छा, असम राज्य में कहां पे? असम में, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। और असम के अभी प्रेजेंट में सीएम कौन है? तो सीएम याद रखेंगे हेमंत विश्व शर्मा। कौन है? हेमंत विश्व शर्मा जो है यहाँ के मुख्यमंत्री हैं, ये याद रखिएगा। उसके अलावा आपसे क्वेश्चन क्या करेंगे कि बताइए असम के गवर्नर कौन है? तो गवर्नर जो है वो है जीसी कटारिया। जीसी कटारिया मतलब गुलाब चंद कटारिया जो है वहां के गवर्नर हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, अगला सवाल। अच्छा, which of the following group of state recorded very high population growth rate during 2001 to 2011 census of India? मतलब जो 10 साल का अंतराल था उसके दौरान जो कौन सा राज्य है सबसे ज्यादा वहां की जनसंख्या बढ़ी? बिहार, राजस्थान, सिक्किम, वेस्ट बंगाल, मेघालय, बिहार, बिहार, हरियाणा, मेघालय, मेघालय, अरुणाचल प्रदेश, बिहार। बिहार तो सभी में कॉमन है, ठीक है। यहाँ पे कह रहे सर ए ऑप्शन होना चाहिए, कुछ लोग कह रहे सर डी ऑप्शन होना चाहिए। तो जो लोग यहाँ पर डी ऑप्शन कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या होगा? यहाँ पे हो जाएगा डी ऑप्शन। मेघालय में दोस्तों सबसे ज्यादा परसेंटेज पॉपुलेशन बढ़ी थी, 27% लगभग यहां पर बढ़े थे, 27%। बाकी अगर अरुणाचल प्रदेश और बिहार की बात करोगे तो 25-25% बढ़े थे, ठीक है, 25-25%। ये 25.9 था और बिहार में 25.1 समथिंग था, ठीक है, तो लगभग सेम परसेंट था, इसमें ज्यादा डिफरेंस नहीं। लेकिन ये दो राज्य हैं इनके सबसे ज्यादा पॉपुलेशन ग्रोथ रेट थी 2001 से लेकर 2011 तक की, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाएगा सबसे ज्यादा पॉपुलेशन किस राज्य की है, पॉपुलेशन किस राज्य की है, तो आप कहोगे यूपी। कहेंगे सबसे कम, ये तो हाईएस्ट हो गया, तो एच लिख देता हूं हाईएस्ट, ठीक है। अगर कहेंगे कि लोवेस्ट कहां का है तो लोवेस्ट कहोगे आप सिक्किम।
ये हमने अभी किसकी बात की, जनसंख्या की बात की। अब आपसे पूछा जाएगा पॉपुलेशन डेंसिटी, जनसंख्या घनत्व, ठीक है, पॉपुलेशन डेंसिटी। तो पॉपुलेशन डेंसिटी जो है वो बिहार राज्य की, कहाँ की, बिहार राज्य की हाईएस्ट है। लोवेस्ट कहाँ की है, तो अरुणाचल प्रदेश की है लोवेस्ट, ये भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन यहां पे कह रहा है a wealthy person in the early Vedic period was known as. देखिए प्रारंभिक वैदिक काल में जो एक धनी व्यक्ति थे उनको डैश के रूप में जाना जाता था, दुहित्री या फिर गवेषणा, गोमत और रवि। जल्दी से बताइए क्या बोलते थे। गोमत कह रहे हैं, ओके। चलिए जो लोग यहां पर गोमत गोमत कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। चले आगे, बहुत बढ़िया। अब देखिए यहां पे आपसे गोमत तो ठीक है, अब यहां पे दिया गया है दुहित्री। दुहित्री किसको कहा जाता था, तो दुहित्री कहा जाता था बच्चियों को, डॉटर्स को कहते थे। किसको कहते थे, डॉटर्स के लिए ये शब्द को इस्तेमाल किया जाता था। किसके लिए, डॉटर्स के लिए। रवि ये तो आपको पता ही है दोस्तों, सन, सन मतलब सूर्य, ठीक है, सन के लिए इस्तेमाल किया जाता था। काऊ के लिए, काऊ के लिए किया जाता था अघन्या। क्या काऊ के लिए शब्द यूज किया जाता था, अघन्या। ये क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है, ये वाला क्वेश्चन तो आपको ध्यान रखना है। अब देखिए वैदिक की बात कर रहे हैं तो आपसे पूछा जाता है कि सबसे पुराना वेद ऋग्वेद, ठीक है, ऋग्वेद। आपसे क्वेश्चन पूछा गया कि गायत्री मंत्र जो है ऋग्वेद से ली गई है, लेकिन किस मंडल से ली गई है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो ये तीसरे मंडल से ली गई है, तीसरे मंडल से। किसने लिखा है, तो विश्वामित्र ने लिखा है। किसने लिखा है, विश्वामित्र ने लिखा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर ये रहा। देखिए India has been ranked dash in the medical tourism index for 2020-2021 out of 46 destination by the medical tourism association. देखिए मेडिकल टूरिज्म एसोसिएशन द्वारा 2020-21 के लिए 46 गंतव्यों में से मेडिकल टूरिज्म इंडेक्स में भारत को है डैश स्थान दिया गया है। 10, 15, 20 और 5। कौन सा स्थान? 15 15 कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाएगा, 10 हो जाएगा, ठीक है। हम लोग से 2020-21 पूछा जा रहा है, याद रखिएगा। अभी हाल ही में आपको याद होगा ग्लोबल हंगर इंडेक्स आया आज ही, ये 12 तारीख को रिलीज हुआ था ग्लोबल हंगर इंडेक्स। भारत की रैंक कौन सी है, फटाफट से बताइए। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान कौन सा है? 111, बहुत ही बढ़िया। जो लोग 111 कह रहे हैं उनका बिल्कुल करेक्ट होगा। पहले देखिए 2022 में भारत की रैंक जो थी वो कौन सी थी, वो थी 107। हम लोग चार पायदान जो है पीछे आ गए हैं, तो 111 पे आए हैं। कितने कंट्रीज में? आउट ऑफ 125 कंट्री। हमसे अच्छा जो है परफॉर्म किया है श्रीलंका, नेपाल और जो है ये बांग्लादेश ने, ठीक है। हमसे पीछे अफगानिस्तान है, ये आपको ध्यान रखना है, लेकिन पीछे का क्यों ही याद रखें, ठीक है। चलिए अब देखिए यहां पे आपसे पूछा जाएगा कि बताइए हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में भारत की रैंक कौन सी है, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक है। तो भारत की रैंक है 80, कौन सी? 80 है। देखिए प्रेस फ्रीडम इंडेक्स में पूछ लिया जाएगा कि भारत, ये सब 2023 का हम लोग डिस्कस कर रहे हैं, ठीक है। प्रेस फ्रीडम इंडेक्स की अगर हम बात करें तो भारत की रैंक कौन सी हो जाएगी, 161 हो जाएगी, ठीक है। और अगर आपसे पूछा जाएगा हैप्पीनेस इंडेक्स में, किसमें, इंडेक्स में भारत की रैंक कौन सी है? तो ये आपको याद रखना है 126 है, ठीक है। सभी लोग दोस्तों थर्ड होमवर्क हो चुका है ना, I guess fourth homework, fourth homework comment box में बताइएगा ग्लोबल जेंडर गैप कौन सा, ग्लोबल जेंडर गैप में भारत का स्थान कौन सा है, ये आप लोग कमेंट करके बताइएगा। आगे बढ़े, चलिए अगला सवाल, द जाफू, क्या Jafu range which is 3014 metre high is associated with which state? कह रहे 3014 मीटर ऊंची जाफू श्रेणी किस राज्य में स्थित है? असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय और नागालैंड। क्या नाम है? जाफू। यहां पे कह रहे सर ऑप्शन नंबर बी होना चाहिए, ओके। चलिए जो लोग यहां पर ऑप्शन नंबर बी बी कह रहे हैं उनका गलत होगा। यहां पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? नागालैंड हो जाएगा। क्या होगा? नागालैंड, याद रखिएगा, अरुणाचल प्रदेश नहीं होगा। जाफू जो है ये आपको नागालैंड में देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए अब देखिए ऐसे आपसे पूछा जाता है महेंद्रगिरी, कौन सा? महेंद्रगिरी जो है ये किस राज्य में आपको देखने को मिलेगा? तो ये उड़ीसा राज्य से संबंधित है, ठीक है। सद्भावना, सद्भावना पीक जो है, सद्भावना, ठीक है, ये किस राज्य में है? तो आप कहोगे मध्य प्रदेश में है, ठीक है। अनईमुडी, अनईमुडी कहां पर है? तो आप अनईमुडी कहोगे केरला में है, ठीक है। फिर आपसे पूछा जाएगा डोडा बेटा, डोडा बेटा पीक जो है ये कहां पर है? तो आप कहोगे तमिलनाडु। तो ऐसे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं, ठीक है। अगला सवाल, Who among the following performing artist bagged the best actress award for Meena uh, Gurjari in 1975? देखिए ऐसे क्वेश्चन स्टैटिक जीके के। निम्नलिखित जो है प्रदर्शन करने वाले कलाकारों में से किसने 1975 में मीना गुर्जारी के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार जीता था? सोनल मानसिंह, सितारा देवी, सोवाना नारायण और मल्लिका साराभाई। किसको दिया गया था? यहां पर कह रहे सर सितारा देवी करेक्ट आंसर होनी चाहिए, ओके। चलिए तो यहां पे जो लोग कह रहे हैं सितारा देवी उनका गलत हो जाएगा, यहाँ पे मल्लिका साराभाई करेक्ट आंसर हो जाएंगी। कौन? मल्लिका साराभाई। मल्लिका साराभाई किसकी जो है डॉटर थी? तो ये डॉटर थी मृणालिनी साराभाई की। किसकी थी? मृणालिनी साराभाई की ये पुत्री थी। और मृणालिनी साराभाई कौन थी? तो ये वाइफ ऑफ विक्रम साराभाई थी, ये भी याद रखेंगे, विक्रम साराभाई जिन्होंने इसरो की स्थापना की थी, ठीक है। और मृणालिनी साराभाई और मल्लिका साराभाई कौन सा डांस परफॉर्म करते हैं? भरतनाट्यम डांस परफॉर्म करते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। Urmila Satyanarayan is an exponent of which Indian classical dance form? Urmila Satyanarayan किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली की प्रतिपादक है? भरतनाट्यम, कथक, मणिपुरी और जो है सतरिया। क्या होगा करेक्ट आंसर? कथक, कथक कह रहे हैं, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा भरतनाट्यम। क्या हो जाएगा? भरतनाट्यम, ये याद रखेंगे। अभी आपके एग्जाम में पूछा गया था सोवाना नारायण जो है ये किस डांस को परफॉर्म करती हैं? तो सोवाना नारायण जो है ये कथक डांस को परफॉर्म करती हैं, ठीक है। अगला question, When was the Secretary of State for India made responsible for the government of British India by bringing about changes in the home government? गृह सरकार में परिवर्तन लाकर भारत के राज्य सचिव को ब्रिटिश भारत सरकार के लिए कब उत्तरदायी बनाया गया? अठारह सौ अंठावन, तैंतीस, संतावन और तेरह।
यहां पे कह रहे सर अठारह सौ अंठावन, यहाँ पे चलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं अंठावन अंठावन, उनका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाए। क्या हो जाएगा? अंठावन यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। 1858 is the correct answer. अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Which waterway provides connectivity with the mainland India through the India Bangladesh protocol route? कौन सा जो है जलमार्ग भारत बांग्लादेश प्रोटोकॉल मार्ग के जो है माध्यम से मुख्य भूमि भारत के साथ जो है कनेक्टिविटी प्रदान करता है? नेशनल वाटरवे 10, 15, 2 और 83। यहाँ पे 2 कह रहे हैं, करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे नेशनल वाटरवे 2। अब देखिए एक बार सवाल ये भी पूछा गया कि नेशनल वाटरवे जो है ये किस नदी पर है, तो आपको ध्यान रखना है ब्रह्मपुत्र नदी पे। किस पे? ब्रह्मपुत्र नदी पे। इसकी लंबाई की बात करें तो 810 किलोमीटर, कितनी? 810 किलोमीटर। सबसे बड़ा नेशनल वाटरवे जो है वो है 1, ठीक है। कौन सी नदी पे है वो? गंगा नदी पे है। कहां से कहां तक है? तो इलाहाबाद से हल्दिया, ठीक है, इलाहाबाद मतलब प्रयागराज से हल्दिया, ठीक है, ये भी आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ेंगे, अगला सवाल। In 2021, the Indian men's cricket team defeated Australia at the Gabba Stadium in the test match, becoming the only cricket team to defeat Australia in Brisbane since. देखिए 2021 में भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम ने जो है ऑस्ट्रेलिया को गाबा स्टेडियम में एक टेस्ट मैच में हराया, जो डैश के बाद ब्रिस्बेन में ऑस्ट्रेलिया को हराने हराने वाली एकमात्र क्रिकेट टीम बन गई है। उन्नीस सौ छियानवे, बानवे, नब्बे और अट्ठासी। देखिए दोस्तों ये पुराने करंट अफेयर लाने का मकसद सिर्फ यही है कि आपको एटलीस्ट पता चल जाए कि किस टॉपिक से और कितने क्वेश्चन आते हैं, बस यही मकसद है करंट अफेयर का जो है प्रीवियस ईयर कर रहे हैं, अन्यथा इसको हटा के भी किया जा सकता था, ठीक है। करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या होगा? 1988 करेक्ट होगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर 4 करेक्ट होगा। अगला सवाल, The fundamental duty were added to the Constitution of India by the dash amendment. मौलिक कर्तव्यों को डैश संशोधन के द्वारा जो है संविधान में जोड़ा गया। तिहत्तर, बयालीस, चौंतीस और चौवालीस। यहां पे कह रहे बयालीस बयालीस, तो करेक्ट आंसर होगा बयालीस। जो लोग तिहत्तर कह रहे हैं तो मैं आपको बता दूं तिहत्तर के तहत पंचायती राज जोड़ी गई थी, ठीक है, पंचायती राज, मौलिक कर्तव्य नहीं जोड़े गए थे, ठीक है। बयालीसवां कब आया था? उन्नीस सौ छिहत्तर में। इसी को हम लोग कहते हैं मिनी कॉन्स्टिट्यूशन, मतलब लघु संविधान कहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके लिए, Dash announced the bifurcation of the British India Empire into secular India and Islamic Pakistan. Dash ने ब्रिटिश भारतीय साम्राज्य को जो है एक धर्मनिरपेक्ष भारत और इस्लामी पाकिस्तान में विभाजित करने की घोषणा की थी। Lord Ripon, Dalhousie, Louis Mountbatten और कर्जन, किसने किया था? यहां पे सी ऑप्शन, सी ऑप्शन कह रहे हैं, करेक्ट आंसर यहां क्या हो जाए? करेक्ट आंसर होगा Mountbatten, Lord Louis Mountbatten correct answer होगा। अगले क्वेश्चन बढ़ेंगे, Which of the following cell are found in the liver of mammal? निम्नलिखित में से कौन सी जो है कोशिका स्तनधारियों के यकृत में पाई जाती है? पुरकिंजे सेल या फिर माइक्रोग्लियल सेल या फिर कुप्फर सेल, सेंसरी सेल। क्या होगा यहाँ पे?
जिन्होंने लाइक नहीं किया है फटाफट से लाइक और शेयर भी करते हुए चलेंगे। यहाँ पे कह रहे सर पुरकिंजे होना चाहिए, चलिए करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा? जो लोग पुरकिंजे कह रहे हैं उनका गलत होगा, कुप्फर सेल, कौन सा? कुप्फर सेल हो जाएगा। अच्छा देखिए सेल की खोज किसने की थी ये कई बार पूछा जाता है, तो रॉबर्ट हुक ने। ये तो दोस्तों सिंपल है, आपसे ईयर पूछते हैं 1665, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। सेल के स्टडी को क्या कहते हैं? साइटोलॉजी, क्या कहते हैं? साइटोलॉजी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर, who is the first law officer of India? Bharat का प्रथम जो है विधि अधिकारी कौन है? क्या वो advocate general of state, chief justice of India, attorney general of India या फिर मिनिस्टर ऑफ लॉ? क्या क्या कह रहे हैं? करेक्ट आंसर यहाँ पे क्या हो जाए? करेक्ट आंसर होगा अटॉर्नी जनरल ऑफ इंडिया, ठीक है, अटॉर्नी जनरल। और अटॉर्नी जनरल कौन से अनुच्छेद में है? अनुच्छेद 76 में। अभी प्रेजेंट में अटॉर्नी जनरल कौन है? आर वेंकट रमानी है। कौन है? आर वेंकट रमानी है। देखिए ये तो क्वेश्चन सिंपल हो गया। अगर मैं आपसे पूछूं कि एडवोकेट जनरल जो है ये किस अनुच्छेद में है, ये होमवर्क लिख लीजिए, ये क्वेश्चन बन जाएगा। ये स्टेट में होते हैं। देखिए अटॉर्नी जनरल तो ये सेंट्रल पे हो गए, एडवोकेट जनरल जो है ये स्टेट में होते हैं, ये कौन से आर्टिकल में है ये आपको बताना है होमवर्क में। छठा होमवर्क लिख लीजिए, सारे होमवर्क जरूर करिएगा, इससे आपका रिवीजन हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला सवाल, the Shailendra sorry Shailendra king who founded their empire in South East Asia in the eighteen century AD were the followers of dash. देखिए 8वीं शताब्दी ईस्वी में जो है दक्षिण पूर्व एशिया में जो है अपना साम्राज्य स्थापित करने वाले शैलेंद्र राजा डैश के अनुयायी थे। बुद्धिज्म, शैविज्म, जैनिज्म और हिंदुइज्म किसके थे? यहां पर सर जैनिज्म होना चाहिए, ओके। चलिए जो लोग यहाँ पे जैनिज्म जैनिज्म कह रहे हैं उनका गलत होगा। यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? बुद्धिज्म हो जाएगा। ये ध्यान रखिए क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर जो लोग कह रहे हैं ए उनका करेक्ट होगा बुद्धिज्म, ठीक है। बुद्धिज्म में आपको याद रखना है गौतम बुद्ध जी थे, गौतम बुद्ध जी का रियल नेम सिद्धार्थ था, ठीक है। अगला सवाल, which vitamin D, which vitamin D analog is used to treat hypoparathyroidism, refractory rickets and familial hypophosphatemia? ठीक है, हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, दुर, दुर्मय जो है रिकेट्स और पारिवारिक जो है हाइपोफॉस्फेटेमिया के इलाज के लिए किस विटामिन डी जो है एनालॉग का उपयोग किया जाता है? क्या उसको हम लोग टेकैल्सिटोल कहते हैं, टोकोफेरॉल कहते हैं, या एर्गोकैल्सिफेरॉल कहते हैं, या फिर रेटिनॉल कहते हैं? यहां पे सी ऑप्शन कह रहे हैं, कुछ लोग डी कह रहे हैं, तो करेक्ट आंसर यहां पे क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा, एर्गोकैल्सिफेरॉल हो जाएगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। रेटिनॉल तो हो ही नहीं सकता, रेटिनॉल तो विटामिन ए है, है ना, हमें तो विटामिन डी कहा था उसने, ठीक है, तो ये तो यहाँ पे वैसे भी गलत हो जाता। अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following is not, देखिए is not a type of rock, निम्नलिखित में से कौन चट्टान का प्रकार नहीं है? इग्नियस, ट्रेस रॉक, मेटामॉर्फिक और सेडिमेंट्री, कौन सा नहीं है?
हाँ, टोकोफेरॉल ई हो जाता विटामिन ई, तो दो ऑप्शन तो आप ऐसे ही एलिमिनेट कर सकते थे। करेक्ट आंसर यहाँ पे जो लोग कह रहे हैं होना चाहिए ट्रेस रॉक, ये नहीं होता है, इग्नियस होगा, ठीक है। इग्नियस का एग्जांपल आपको याद होना चाहिए, कौन सा इग्नियस का एग्जांपल फटाफट से कमेंट करके बताएं। मेटामॉर्फिक का मार्बल है, सेडिमेंट्री का जैसे सेल हो गया, क्वार्ट्जाइट हो गया, ये आपको ध्यान रखने हैं, सॉरी सॉरी जिप्सम हो गया और आपका सेल हो गया, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए रहा, Whom among the following player is associated with the javelin throw? निम्नलिखित में से कौन सा खिलाड़ी जो है भाला फेंक से संबंधित है? नीरज चोपड़ा, पंकज आडवाणी, सौरभ चौधरी और मनिका बत्रा। फटाफट से बताइए। यहां पे कह सर होना चाहिए, ठीक है, करेक्ट आंसर यहां पे जाएंगे नीरज चोपड़ा जी करेक्ट होंगे। अनु रानी हो गए, नीरज चोपड़ा हो गए, देवेंद्र झाझरिया हो गए, ये सब किससे हैं? जेवलिन थ्रो से हैं, ठीक है। सौरभ चौधरी शूटिंग से, मनिका बत्रा जो है टेबल टेनिस से संबंधित हैं। अगला क्वेश्चन आपके लिए, from which Latin word is the block element calcium derived? देखिए इस सॉरी एस ब्लॉक की जो है तत्व कैल्शियम किस लैटिन शब्द से लिया गया है? कैल्स, कैलम, कोलियस या फिर कैल्सियो? क्या होगा करेक्ट आंसर? हाँ, पंकज आडवाणी गोल से, ठीक है। यहां पे आंसर करेंगे बी ऑप्शन, बी ऑप्शन, तो करेक्ट आंसर यहां पे हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन, कैलेक्स से लिया गया है, कैलेक्स, ठीक है, कैल्शियम कैलेक्स, सी ए। अगला सवाल, who among the following was the chief guest at the 74th Republic Day celebrated? ठीक है, यहाँ पे भारत के 74वें गणतंत्र दिवस समारोह में मुख्य अतिथि के रूप में कौन आए थे? क्या वो Francois Hollande, Cyril Ramaphosa, Abdel Fattah al Sisi और यहाँ पे Jair Bolsonaro? C option, C option, तो करेक्ट आंसर यहाँ पे हो जाएगा अब्दुल फतेह अल सीसी। अब देखिए 2023 में आ गया, अब 2024 के लिए किसको इनवाइट किया गया है? तो जो बिडेन को किया गया है, जो कि राष्ट्रपति हैं कहाँ के? यूएसए के हैं, ठीक है। देखना होगा आते हैं या नहीं आते, इनवाइट किया गया है, ठीक है। अगला question, which of the following sitar player was awarded with the Bharat Ratna in 1999? निम्नलिखित में से सितार वादक को वर्ष 1999 में भारत रत्न से सम्मानित किया गया? पंडित भीमसेन, पंडित रविशंकर, हरिप्रसाद चौरसिया या फिर भूपेन हजारिका। तो ऑप्शन नंबर फोर भूपेन हजारिका है, तो उनको तो एलिमिनेट कर दीजिए, 2019 में मिला था। यहां पे कह रहे सर सी ऑप्शन होना चाहिए, ओके। बाकी लोग चलिए, जो लोग यहाँ पे कह रहे हैं सर होना चाहिए ऑप्शन नंबर आपका, ठीक है, करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर टू, पंडित रविशंकर हो जाएंगे, सी नहीं होंगे, हरिप्रसाद चौरसिया जी नहीं होंगे, ये आपको ध्यान रखना है। अभी देखिए आप लोग के एग्जाम में पूछा गया था कि भीमसेन जोशी आपके जो है किस घराने से संबंधित है। सभी लोग मुझे कमेंट करके बताइए भीमसेन जोशी जो है ये किस घराने से संबंधित है? मेवाती से है, लखनऊ से है, बनारस से है, जयपुर से है, मैहर से है या फिर किसी और से है? क्या बात है आशीष, जो मैंने बोला नहीं वो आप लोगों ने आंसर किया, क्या बात है। ऑप्शन में दिया नहीं था लेकिन बिल्कुल सही, किराना घराना जो लोग कह रहे हैं उनका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे बढ़े, अगला क्वेश्चन, ये आपके लिए होमवर्क रहेगा दोस्तों, सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आंसर करिएगा, ठीक है।
ओ हो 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 दोस्तों, यहाँ पे समय होता है समाप्त, जहां पर आज हम लोगों ने वो सारे क्वेश्चन किए हैं जो आपके दोस्तों 14 जुलाई शिफ्ट 2 में और सॉरी 14 जुलाई शिफ्ट 3 में और 17 जुलाई शिफ्ट 2 में आए थे, वो हम लोगों ने यहाँ पे क्वेश्चन किए हैं। और इस क्लास की पीडीएफ जो है आपको डेफिनेटली मिल जाएगी, लेकिन वो कहां पर मिलेगी, आपको मिलेगी टेलीग्राम पे। किस प्रकार से मिलेगी वो मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आपको क्या करना है, टेलीग्राम पे चले जाना है और टेलीग्राम पे जाने के बाद आपको, ये क्या हो गया, हाँ जी, आपको वहां जाने के बाद सिर्फ और सिर्फ क्या करना है, सर्च करना है at the rate Gaurav sir testbook. वहां पे यूट्यूब सेशन के अपडेट्स मिलते हैं, पीडीएफ मिलते हैं, डिस्कशन होते हैं, इंटरेक्शन होता है, तो आप मेरे साथ इंटरेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे मैं आपके लिए लिंक जो है दे देता हूं, उससे आप लोग डायरेक्टली क्या कर सकते हैं, जुड़ सकते हैं टेलीग्राम पे और कलेक्ट कर सकते हैं आप लोग पीडीएफ। ठीक है, ये रहा लाइव चैट पे मैंने आपको लिंक दे दिया और ये लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा और कहां पर मिल जाएगा आपको कमेंट बॉक्स में। अच्छा, किस तरीके से आप लोग प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूं। सिंपली आपको क्या करना है, यूट्यूब पे चले आना है। चलिए यूट्यूब पे जाते हैं। यूट्यूब पे जाने के बाद आपको जाना है super coaching SSC railway by Testbook channel पर। किस पे जाना है, super coaching SSC railway by Testbook channel पर। उस पर जाएंगे और वहां पे जाने के बाद जैसे ही स्क्रॉल डाउन करेंगे ना, तो देखिए आपको सारे यहाँ पे प्लेलिस्ट मिल जाएगी। जैसे करंट अफेयर की प्लेलिस्ट है, डेली होती है मंडे टू फ्राइडे सुबह छह से सात बजे, आप वहां पे जुड़ सकते हो। दिल्ली पुलिस की आपको मिल जाएगी सुबह जो है सवा सात से आठ बजे होती है, इसमें भी आप जुड़ सकते हो। बाकी अदर भी जो है दोस्तों क्लासेस आपको मिल जाएंगी, जैसे जीडी की हो गई, सीजीएल टीयर 2 की हो गई, ठीक है, ये सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। कोर्स के लिए आप यहाँ पे जा सकते हैं और आज है लास्ट डे का दोस्तों आपके लिए ऑफर वाला ऑप्शन, ठीक है, तो आप इसका फायदा उठा सकते हैं अगर अभी तक नहीं उठाया। सबसे पहले तो लाइक और शेयर कर देंगे जिन्होंने नहीं किया है, जिन्होंने कर दिया उनके लिए तो बहुत ही अच्छा है, बट नहीं किया है तो कर सकते हैं। और यहाँ पे देखिए SSC SuperCoaching की लिंक मिलेगी, इसको क्लिक करिएगा, आपके सामने एक नया पेज ओपन होगा जहां पर आपको सारी डिटेल मिलती है। मल्टीपल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो हम लोग किसके साथ जाएंगे, तो हम लोग जाएंगे सुपर पैक के साथ। और अगर हम लोग सिंगल एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो पर्टिकुलर एग्जाम कोर्स के साथ जा सकते हैं। सीजीएल है, जीडी है, ठीक है, सीएचएसएल है, सारे आपको मिल जाएंगे। बट अगर हम मल्टीपल कर रहे हैं SSC सुपर पैक के साथ जाएंगे, ठीक है। सुपर पैक में जाने के बाद आप देखोगे सुपर टीचर्स कौन कौन पढ़ा रहे हैं, तो आप सुपर टीचर्स देख सकते हैं। वहां पे demo classes free of cost है, वो चेक कर सकते हैं, ठीक है। आप यहाँ पे देखिए टेस्ट सीरीज भी जाके देख सकते हैं कौन कौन सी टेस्ट सीरीज आपको मिलने वाली है। तो इसमें देखिए जीडी की, सीजीएल, करंट अफेयर सारी आपको यहाँ पे जो है सारी मिल जाएंगी टेस्ट सीरीज, ठीक है। उसके बाद आप यहाँ पे प्राइसिंग चेक कर सकते हैं। छह महीने का देखिए 899 का है, साथ में आपको दो महीना एक्स्ट्रा मिल रहा है। लेकिन इसमें आप ले सकते हैं क्या, आप लोग ले सकते हैं एडवांटेज, मतलब डिस्काउंट ले सकते हैं। डिस्काउंट के लिए आपको कूपन कोड यूज करना है Gaurav M, G A U R A V M. जो आपका अठारह सौ निन्यानवे, सॉरी आठ सौ निन्यानवे का था वो आपका कितना हो जाएगा, 835 का हो जाएगा और आप अपनी यहाँ पे प्रिपरेशन भी कर पाएंगे, ठीक है। तो चलिए इस सेशन को यहीं पे करते हैं समाप्त। सेशन अच्छा लगा है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट से कर लीजिए और बेल आइकन बटन को दबा लीजिए, जिससे सारे नोटिफिकेशन आपको अप टू डेट मिले और कोई भी क्लास छूटे ना। तो मिलते हैं अगले सेशन में एक नए जोश के साथ, एक नए सेशन के साथ। तो जुड़ना मत भूलिएगा मेरे साथ अगले सेशन में। तब तक के लिए रखिएगा आप अपना ख्याल, अपनों का ख्याल और पढ़ाई करते रहिएगा। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।